Hello friends, welcome back to my YouTube channel Kushagra mom's world. तो फ्रेंड्स, आज मैंने बनाए हैं अंदर से रस से बिल्कुल भरे हुए सॉफ्ट, बाहर से क्रंची malpua recipe. Navratri है तो malpua का भोग तो लगता ही है माता को, और वैसे भी किसी भी फेस्टिवल पर हम malpua बनाते हैं घर में। बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको आज सिखाऊंगी। ये देखिए, अंदर से बिल्कुल रस से भरे हुए हैं। तो फ्रेंड्स, बाजार से कुछ भी नहीं लाना है, चलिए बनाते हैं। सब कुछ अवेलेबल होता है हमारे किचन में ही। तो malpua बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी, देखिए कोई भी कटोरी का आप नाप ले लीजिए। यह है गेहूं का आटा मैंने छान कर ले लिया है। यह है दो चम्मच सूजी, ये है दो चम्मच घर की मलाई, और ये आधा चम्मच है ये इलायची पाउडर। तो यहाँ पर ले लिया है मैंने एक बड़ा सा बाउल, इसमें मैं ये सभी इंग्रेडिएंट्स डाल दूंगी। ये देखिए, सूजी भी डाल रही हूँ, आटा भी, और ये इलायची पाउडर, और ये देखिए मलाई, और कुछ गुनगुना दूध रखा है मैंने यहाँ पर, जितना यूज होगा उतना डाल लूँगी। दूध हमें गुनगुना ही लेना है, ठीक है ना। तो इसको हम मिक्स कर लेंगे थोड़ा थोड़ा दूध डालकर। जितनी थिकनेस रखनी है वो मैं आपको बताती जाऊंगी। दूध हम हल्का गर्म इसलिए लेते हैं जिससे कोई भी गुठली नहीं पड़ती है, बहुत ही आसानी से मिक्स हो जाती है, लम्प्स फ्री बनकर एक हमारा गाढ़ा सा घोल तैयार हो जाता है। तो ये देखिए, थोड़ा थोड़ा दूध मैं डाल रही हूँ, जितनी रिक्वायरमेंट है तो आप भी जितनी ज़रूरत हो उतना दूध थोड़ा थोड़ा डालते रहिए और मिक्स करते रहिए इसको। तो जब भी नवरात्रि लगती है मेरे बच्चों को शौक होता है, मम्मी कुष्मांडा माता के लिए मालपुए बनेंगे ना, कब बनेंगे, कब है वो <laughs> वो दिन। तो इनको बहुत ज़्यादा पसंद है मालपुए। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये बिल्कुल ऐसे बनते हैं जैसे जलेबी बनती है ना, मार्केट से आप खाते हो, बाहर से क्रंची और अंदर से सॉफ्ट रसीले, एकदम ऐसे लगते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये वाले मालपुए। तो आज मैं आटे से सिखा रही हूँ, चाहे आप मैदे से बनाएं चाहे आटे से बनाएं, तो आटे के भी बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो मैं आटे से ही आज आपको सिखा रही हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो please like share and subscribe करना मत भूला करो, और प्यारा सा कमेंट भी। और मुझे कमेंट में बताओ कि आपको अगली रेसिपी कौन सी चाहिए। तो इस तरह से हम एक स्मूथ सा हमने घोल तैयार कर लिया है। इसको मैं एक प्लेट से ढककर पंद्रह मिनट के लिए रख देती हूँ साइड में, और बना लेते हैं इसके लिए जलेबी जैसी चाशनी। यहाँ पर मैंने गैस का फ्लेम ऑन कर लिया है और इस पर एक पैन रख दिया है। इसमें मैं ये देखिए एक कटोरी डाल रही हूँ पानी, और इसमें एक और आधी यानी कि डेढ़ कटोरी डाल रही हूँ मैं चीनी। तो इसको अच्छे से चलाते हुए मैं घुलने तक पका लूँगी। ज़्यादा कोई एक तार या दो तार की चाशनी नहीं करनी है, बस हल्की सी गाढ़ी करनी है। इसमें मैं ये दस पंद्रह धागे डाल रही हूँ इसमें केसर के। अगर आपके पास फूड कलर हो तो वन पिंच फूड कलर भी आप डाल सकते हो।
तो देखिए केसर से ही कुछ देर बाद बहुत ही अच्छा कलर आ गया है चाशनी में। ये देखिए, तो चाशनी हमारी बनकर बिल्कुल तैयार है। तो चलते हैं नेक्स्ट प्रोसीजर की ओर। तो यहाँ पर गैस पर मैंने चढ़ा लिया है एक पैन और इसमें मैंने रिफाइंड ऑयल या देसी घी जिसमें भी आप बनाना चाहते हो वो आप डाल सकते हो। ज़्यादा नहीं भरना है, बस थोड़ा ही भरना है, उसमें ही हम कर लेते हैं। बहुत ही अच्छे मालपुए बनकर हमारे तैयार होंगे। ये देखिए बैटर भी फूल चुका है अच्छे से, पंद्रह मिनट हो चुकी है। एक बार हम पूरा गरम कर लेंगे, उसके बाद मीडियम कर देंगे आंच को और इस तरह से एक टेबल स्पून ले लेंगे और इसकी हेल्प से हम एक ही डायरेक्शन में डालेंगे, फैलाना नहीं है, ये खुद ही अपनी शेप ले लेगा। ये देखिए जिस तरह से मैं डाल रही हूँ, शेप ये खुद ही ले लेगा अपनी जितनी लेनी है। तो बस आप आराम से डाल दीजिए। तो बहुत ही अच्छे मालपुए बनेंगे हमारे, अंदर तक पकेंगे ये। ना हमने किसी सोडा का यूज किया है, ना ही बेकिंग पाउडर का, और तब भी हमारे बहुत ही फर्स्ट क्लास ये बनने वाले हैं। दोनों तरफ से अच्छी तरह से सिकने के बाद हम इनको तुरंत निकालेंगे और हल्की गर्म चाशनी में डालते रहेंगे। चाशनी में हमने इनको तीन मिनट तक डुबा कर रखना है। एक बार पलट देना है इस तरह से। ये देखिए चमचे की हेल्प से हम इनको पलट लेंगे और बस तीन मिनट के बाद हम इनको फिर निकाल देंगे। तब तक मैं और तल लेती हूँ। ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार होते हैं, फटाफट से सिकते जाएंगे और गरम-गरम मैं चाशनी में डालती जाऊंगी इनको और तीन-तीन मिनट के बाद मैं निकालती जाऊंगी एक प्लेट में इनको। तो इस तरह से मैं सभी मालपुओं को सेक लूँगी और तुरंत चाशनी में डालती जाऊंगी और प्लेट में तीन-तीन मिनट बाद निकालती जाऊंगी। तो ये सभी मालपुए मैंने इसी तरह से बनाकर तैयार कर लिए हैं और सभी को इस तरह से चाशनी में डालती रही और एक प्लेट में निकालती गई। तो चाशनी इसमें अंदर तक भर चुकी है सभी मालपुओं में। अभी मैं आपको एक malpua तोड़कर भी दिखाऊंगी कि किस तरह से चाशनी अंदर भरी हुई है, बिल्कुल जलेबी की तरह। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, सभी मालपुए बनकर बिल्कुल तैयार है। कर लेती हूँ सर्व आप लोगों के लिए। और कुछ मैंने पिस्ते की कतरन काट कर रखी थी, वो इनमें सभी के ऊपर थोड़ी-थोड़ी लगा दूंगी। ये देखने में भी सुंदर लगेंगे और खाने में तो लगेंगे ही। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको तोड़ कर दिखा रही हूँ, भरी है ना रस से बिल्कुल। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरी मालपुए बनाने की रेसिपी अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe करना मत भूलना। Thanks for watching.